ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है सिंग राशी वालू अब भगवान भुलेनात का फैसला आ गया है या दोस्तू 8 अगस्त से 22 अगस्त यानिक इन 15 दिनों में प्यार, पैसा, सुख, क्या-क्या लिखा है आपके नसीब में इस वीडियो में आपके 8 अगस्त से 22 अगस्त यानिक इन 15 दिनों के महराशी फल्क के बारे में बताने वाले हैं कि आपके लिए 8 अगस्त से 22 अगस्त का समय किस प्रकार रहने वाला है साथ इसाथ इन 15 दिनों में ग्रहों में होने वाले परिवर्तन आपके लिए किस प्रकार शुब और किस प्रकार अशुब प्रभाब डानने वाले हैं इस वीडियो में आपको शंपोन जानकारी देने वाले हैं इसलिए इस वीडियो को आप बिल्कुल भी नजर अंदाज मत करना क्योंकि यह वीडियो आप के लिए बहुती महत पकून रहने वाली है दोस्तों वीडियो को आग़े शुरू करें सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं भगवान भुलेनाथ के सच्च भक्त इस वीडियो को एक लाइक अभी करें कमेंट स्मोक्स में जै भुलेनाथ तवश्च लिखें जिससे भगवान भुलेनाथ का सिरवादा पुशिर्य पराप्त हो सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपकी राशी वालों के लिए 8 अगस्त से 22 अगस्त याने किन 15 दिनों का यह बहत पपोने समय दोस्तों यह समय आर्थिक पक्ष पहले से अधिक शक्षम और मजबूत इस्तिती में रहेगा कुछ समय से चल रही चिंताओं से अब आपको राहत मिलेगी परिवार के लोगों की हर छोटी मोटी जरूरते कूरी करने में आपको आनन्द आएगा अचानक ही किसी पुराने मित्र या परिचित से मुलकात खुसी आपको प्रदान करेगी दोस्तो साति सात यह समय भग्य उन्नती के सुब अफसर बन रहे हैं जो काम पिछले काफी समय से रुका हुआ या फिर अटका हुआ था उसके अब पूरा होने का समय आ गया है कुछ विरोधी हावी होंगे परन्तु आपका आहित नहीं कर पाएंगे दोस्तो यह समय विद्धार्तियों की पिर्तियोगी परिक्षाओं का परिणाम उनके पक्ष में आएगा आवश्चकता है तो सिर्फ पहले से ज़्यादा मेहनत करने की किसी रिष्टेदार या मित्र द्वारा कोई महत्पपोन सूचना भी आपको मिल सकती है जो आपके लिए लाबदायक साबित होगी दोस्तो साथ साथ यह समय बच्चों की पढ़ाई में करियर से सम्मंदित समस्याओं का समाधान मिलने से सुकून और राहत मिलेगी बड़े बुजर्गों के आशिरवाद वे किर्पा से घर में खुस नुमा वाता वर्रन रहेगा आप अपनी किसी कमजोरी पर विजय पाने के लिए भी प्रत्न सील रहेंगे दोस्तो साथ साथ पिछले काफी समय से जो काम आपके रुके हुए या फिर अटके हुए थे वे अब आपके अल्प पिर्यास से ही पूरे होने की संभवना हैं किसी रिष्टेदार से संबंदित कोई समचा सुनने को आपको मिल सकता है भाईयों से बटवारे संबंदित विवाद का निप्टारा आपसी सहमती वे किसी की माद्यमता से आसानी से हल हो जाएगा राजनितिक तता महत्पपूर्ण लोगों से लाबदायक आपके संपर्क बनेंगे आप अपनी बुद्धी म जता वे होस्यारी से अधिकतर काम निप्टाने में यह समय सक्षम रहेंगे दोस्तों साति सात यह समय कुछ लोग आपकी आलोजनावे निंदा कर सकते हैं ऐसी नकारात्मक प्रवर्ति के लोगों से दूरी आपको बना कर रखने की आवश सकता है खर्चों की अधित्त रहे जिससे आपका बजट भी बिगड़ सकता है भायों के साथ संबंध मधूर बनाकर रखने में आपका विशेश योगदान रहेगा दोस्तों यह समय आप अपने क्रोध वे आवेश को काबू में रखना आपके लिए आवश्क हैं कई बार जल्दबाजी वे अति उत्सा में बनाया हुआ खेली भी बिगड़ सकता है जिसकी वज़े से परिवारिक शुक्षांती भी ब्रभावित हो सकती हैं संतान का जिद्दी वे अडियल रविया आपको चिंता में डाल सकता है दोस्तों साथ साथ यह समय आप अपनी भावनाओं पर कंट्रोल रखें क्योंकि रूप से बेवकूप भी बना सकता है व्यर्थ के कारों में धन खर्च होने के भी योग बन रहे हैं इसलिए अपने खर्चों पर आपको नियंतर रखने की आवशक्ता है भूमी वैवाहन संबंदी रण लेने से पहले आपको किसी की सला आवश्य लेनी चाहिए यह आपके लिए अच्छा रहेगा साथ साथ दोस्तों यह समय विद्यार्तियों को अपनी पढ़ाई पर अधिक ध्यान देने की आवशक्ता है साथ ही फिजूल खर्चों में भी आप कटोती करें क्रोद वैं उत्तेजना पर आपको जरूर नेंतर रखने की आवशक्ता है अन्य था कि आपके संबंद भी खराब हो सकते हैं दोस्तों साथ साथ अपनी भावुकता और उदारता जैसी कमजोरी पर विजय प्राप्त करना आपके लिए अति आवशक है क्योंकि इसकी वज़े से कुछ लोग आपका फायदा भी उठा लेते हैं सोशल मीडिया और व्यर्थ के मित् आप दूरी बना कर रखें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तों साथि साथ बात अगर आपके लव लाइफ की करें तो यह समय परिवारिक वातावरण सुखद रहेगा प्रेम प्रसंग में पढ़कर अपने केरियर के साथ कोई समझोता आप ना करें दोस्तों साथि आपसी तालमेल और समाजस में कुछ कमी रह सकती है इसलिए कुछ समय परिवार के साथ बैठ कर समय वैतीत करना माहूल को बहुती शामान ने बना देगा दोस्तों साथि साथ पती पतनी के मध्धें यदि कोई विवाद चल रहा है तो उसका अब हल निकलेगा तथा घर का वातावरन खुसनुमा हो जाएगा प्रेम प्रसंग में पढ़कर अपने केरियर वै अध्यन के साथ समझोता आप ना करें परिवार में आपसी प्रेम बना रहेगा किसी बच्चे की किलकारी सम्बंदित सुब सूचना मिलने से परिवार में यह समय खुसनुमा वातावरन रहेगा और परिवार प्रसंदता पूर्ण रहेगा दोस्तों बात अगर आपके व्यवसाय और केरियर की करें तो यह समय वैपार वै कामकाज में कुछ थोस्वे महत्पपूर्ण आप निरने लेंगे जो कि आपके लिए बहुत अधिक फायदेबंद साबित होंगे आर्थ को करनी पड़ सकती है दोस्तों साति सात कारोबार में कड़ी महनत और परिश्रम की आपको आवशकता है कारे विस्तार संबंदी योजनाएं कारे रूप में पढ़नित होंगी एक बार उस योजना का उन्हें परिक्षण आप जरूर करें नोकरी में हलकी फुलकी परिशान का हल बहुती सांति पूर्ण धंग से निकाल लेंगे साति सात कारे छित्र में विस्तार के लिए कुछ योजनाओं पर विचार होगा यह समय मार्केटिंग संबंदी कारों पर अधिक आपको ध्यान देने की आवशकता है किसी बड़े अधिकारी या राजनितिग से आपकी मुलाकात बहुत फायदेबंद साबित होगी नोकरी पेशा लोगों की दिन चरिया बहुत अधिक व्यस्त रहेगी दोस्तों साति सात यह समय व्यपार में विस्तार संबंदी जो योजना पिछले काफी समय से चल रही थी उसके क्रिया निवंत करने का समय आगया है सेल टेक्स जी अश्टी आदी से जुड़े काम आप जल्द ही पूरा कर लेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा प्रैवेट नोकरी में लक्षे को प्राप्त करने का आपके उपर समय दबाब भी रहेगा दोस्तो साथ साथ यह समय कामकाज को पूरी गंभीरता और संजिदगी से आप अंजाम दें अन्यथा आपका ओडर भी कैंसिल हो सकता है और पैसे भी फस सकते हैं सरकारी नोकरी में किसी प्रकार की उल्जने उत्पन हो सकती है इसलिए व्यर्थ किसी के काम में हस्त छेप आप ना करें दोस्तो साथ साथ व्यपार में कोई भी नया निवेश करने से पहले उसकी अच्छी तरह से जांच परताल आप अवश्य करें किसी की चिकनी चुपडी बातों में आकर आप अपना अहित कर बैठेंगे नोकरी में छोटी मोटी समस्याइं आ सकती हैं परंतु बॉस और वरिष्ट अधिकारियों का सयोग आपको तानाव मुक्त रखेगा दोस्तो नोकरी पेशा लोगों के लिए यह समय मिला जुला रहने वाला है दोस्तो बात अगर आपके स्वास्थ की करें तो यह समय शारारिक कमजोरी तथा हड्डियों में दर्द जैसी समस्याइं रह सकती हैं वर्तमान महौल से अपना आपको बचाव रखने की आवश्चकता है स्वास्थ आपका ठीक रहेगा परंतु खान पान तथा दि संदित दिक्कतें रह सकती हैं जादा गरिष्ट और तेलिये भोजन खाने से आप परेज करें किसी भी प्रकार की बुरी आदत वे बुरी संगती से आप दूर रहें इसी वजह से आपका इम्यून सिस्टम भी कमजोर हो सकता है दोस्तो अपने स्वास्थ को और भी अच्छ करें ही गाँ